और इधर बीजेपी कार्याल यह है वो इस तरीके से दिखाई दे रहे हैं जहांपर आराम से कर्मनेवाद़िकारस ते इस तरीके की कंडिशन है लेकिन शयलेश अरोडा जहां पर है वहाँ पर बड़ी हल चल है आजब गडर के कारेकरता से भी अभी बात कर रहे थे शयलेश और किस से किस से बात हुए आपको, क्या कह रहे हैं सभी लोग। अब निश्चीत रूप से धायर रखी है राश्टी अपने कार्यकरताओं से अपील करते हैं वहां से भागे ना भारती जनता पार्टी वहां से निश्चीत रूप से आरेगी और जिस तरह देख रहे हैं आप आजयमगड में चो शिर्फ 1814 वोट और धर्मेल जी पीछे हैं वहां तो जीत निश्चीत है अब समाजवादी अपना एरिया पकड़ रहा है जिस तरह से ग्रामीर एरिया में जाएंगे अभी सहरी चेत्र की गिंती चल रही थी अब समाजवादी पार्टी धिरी धिरे ग्रामीर की तरफ जाएगी जैसे ग्रामीर की तरफ जाएगी पिर बी वहीं हैं ग्रामिर में अगनी बीर है जिस तरह से बहरती जंता-पार्टी जिस तरह से बहुख्लाएगी इस चुनाव के जित रहे हैं क्योंकि किसा रखते हैं तो तुक्त के शुनाओं के नतीजों से चल आया भी कवंटिंग चल लई है तो कई तनाव बढ़तों नहीं रहा है आप लोग का किया रहे बड़ी मुश्किल दोर ख़ला कर दिया भाज़पार नहीं नहीं आप जैसा देखेंगे अब तक 62 सब कुछ होटों से नहीं रहुए आगे थे इस समय देखेंगे 1814 होट है इनसे पूछे कि गुड़ू जमाली क सरकार ने जिस तरह से प्रसासनी को फियोग किया है बिल्कुल बात करेंगे आप क्योंकि आजम गड़ते एक चीज बताए गुड़ू जमाली जो है वहाँ पत चिनावलों उनको लेकर क्या लगता है आपको वोट तो बहुत ज्यादा लेया है नुक्सान तो सपा को ही है ज हमें को लाब आपको नुफसान लुक्सान क्या है तो अभी फांसला जो थोड़ा बहुत है तो जब जीतेंगे हम तो हमको सबको मिलन फाइदा है हारते है तो आद्मी करता है लेकिं जो आपने कहा है कि हम जेतेंगे झीद्र ने गांडूर आपनाफरे चुना देखा हो गा कि अधार काड्ट में मनेता है कि अधार काड़ कहा मानने लेकिन वहां दारकाड नहीं मानने रहते हैं और वोटरों को किस तरह से मारा पीटा जा रहा था वो आपने देखा ही है और दूसरी जो आप कहा रहे थे कि रहे हैं पांच किलो रासन देके आप सर्थुक तेल 200 रुपया लिटर करती है गया सिरिंडर 1100 रुपया है आपे लिए yoga लेकर तावी मिल अभी और अश्चा चल्दा आ लड़ता है और ज वाड़ता है तो अखारे मं जैब पालवान अच्छा लड़ता है तो अच्छा ही कहा जाता है अर हहां ब dif ठपा रहा इसे लेकि नहीं कहे नहीं के रिजफास लेकिन जिले में हमने आप से पहले ही कहा चुनाओंगे और गुट्टु जमाली और दम लगा दिये तो धर्मिंद्र यादों को दिक्कत नहीं होगी कि बिल्कुल देखें निशीदू ने बहुत इवाजिश सवाल आप यह बता हो कि जीत का मार्जिंग जो है वो थोड़ा सा कम हो सकता है आप सपाज जीती है तो अगर सपाज जीती है तो लोग यह कहेंगे कि बाजपा का काम था भाजपा ने अपने काम मानना तो आपको भी पढ़ जाएगा ऐसा हो एसा नहीं कुछ नहीं है दिल्कुर जी का ये एक अलग तरीके की विडम बना है कि हम जीते तो हमारा घर था हम घर में जीते और हारे तो हम अपने घर में आर गए तो ये कंडीशन तो जरूर है अब देखते हैं कि इसका जवाब नेता लोग कैसे देंगे छोटे नेता लोग तो तैयारी कर रहा है जी सवाल दोराएंगे एक बार मैं ये कह रही हूँ आप कौन से राउंड पर पहुँटे हैं सनुच और आकड़े हाँ देखिए अभी हमारी यहां के जिला निवराचना भितारी से बात हुई है चुकि सबसे ज्यादा जिदी बात करें तो रामपूर विधान सभा की बात करें 33 राउंड थे तमाम जो राउंड थे उनकी गिंती पूरी हो चुकी है बीजेबी पिरतियाशी गंशान सिंग लोधी की जीत है वो लगबग तैम आनी जा रही है अभी तक चुकि पूरा अखला नहीं आया है ये बताय जा रहा है कि 25 से 28 जार बोटों से वो आगे की तरह ब बड़ा प्रभाव क्षेत्र है आजम का अब भी जा सकता है इसके घोशना अगले आदे घंटे में हो जाएगी जिस तरीके से हमने पहले ही बता दिया था कि दो घंटे में तस्वीर पूरी तरीके से साफ हो जाएगी तो आप देखें वही आखड़ा निकलकर आ रहा है कि दो घंटे में जो तस्वीर है वो यहाँ पर नजर आ रहे हैं आकिर कमी कहा रह गई है देखें अभी जब तक अधिकारी गोशना नहीं हो जाएगी तब तक तमाम चीजे क्लियर नहीं हो पाएंगे लेकिन अधिकारियों का कहना है कि 10 से 15 मिनट के भीतर ये तस्वीर साफ कर दी जाएगी कि जो बीजेपी के प्रतिया कि कौन होगा प्रत्याशी जीत की और लेकिन लगभग जीतना तै बताया जा रहा है जीत का मार्जिन भी बताया जा रहा है 25 से 30 हजार की तरफ होगा ये बड़ी जानकारी रामपूर से इस वक्त आ रही है बड़ी खबर रामपूर में बीजेपी प्रत्याशी गंश्याम लोधी की जीत लगभग तै बड़ी खबर बड़ी अफडेट रामपूर से 20 से 25 हजार के मार्जिन से जीत लगभग तै बतायी जा रही है रामपूर शेहर की सबसे बड़ी विदान सबाक्षेत्र की काउंटिंग खत्म हो चुकी है और काउंटिंग खत्म होने के बाद के साथ सामने आएगी और इसी के बीच आजमकर की अपडेट के लिए भी हम रुख करेंगा लुका देखे बड़ी खबर दे रहे हैं इस वक्त इसने लता जहां धर्मेंदर यादव फिर से आगे हो गए हैं इस वक्त की ये बड़ी खबर आजमकर से समाजवादी पार्टी के पक्ष में जाती हुई ये तस्वीर जहां सपा एक बार फिर से आगे हो गई है 826 बोटों से धर्मेंदर यादव आगे हो गए हैं रामपूर की सिती बताई लेकिन आजमकर से एक अच्छी खबर जाती हुई आजमकर में समाजवादी पार्टी के खाते में जहां एक बार फिर से धर्मेंदर यादव बढ़त बनाते हुए शुर्वात हो गई है एक तरह लेकिन अब देखिए फिर से पासा पलट गया है फिर से स्थिती बदल गई है अनू यह लगता है 6-7000 का आंकड़ा त्रेश होल्ड की तरह हो गया है जहां पहुंचने के बाद लोगों को पीछे आना पड़ता है और देखिए जैसे ही 6-7000 के आंकड़े के पास पहुंचे दिनेश लाल यादव वहां से यह बड़त गिरते गिरते और आप माइनस में जा चुकी है और यह बड़त पहुंच चुकी है किसके खाते में धर्मिंद्र यादव यानि समाजवादी पार्टी के खाते में और यह बड़त नाम हो चुकी है समाजवादी पार्टी के 800 अला लेकिन अब स्नेल अता तस्वीर धीरे धीरे साफ होती जाएगी जिस तरह से रामपुर की तो हम बड़ी जानकारी दे रहे हैं कि लगबग ऐसे ही नतीजे देखने को मिलेंगे जो रुझान अब दिख रहे हैं जहां पर भाजपा लीड करती हुई दिख रही है रामपुर मे आसिम राजा जो की सपा की कैंडिडेट हैं वे पीछे चल रहे हैं और जैसा हमारे समबाददाता ने बताया कि तकरिवन आदे घंटे में यहां रिजल्ट भी गोशित हो सकते हैं इतना ही मात्र समय बचा है कहीं ऐसा ना हो कि समाजवादी पार्टी को एक सीट पर के जो रुजान है उसे देखकर तो यहां स्नेहा यही लग रहा है कि सटी कुछ नहीं कह सकते हैं घर की जीत या फिर घर में ही हार यह दोनों ही सिचुएशन में जवाब देहीं जादा तर दिखाई देती है समाजवादी साचिक पर देखें बड़ी खबर आसम कर्ण में भ परे निशान के साथ उठी है भाजपा और फिर से लाल निशान पर गए हैं धर्मेंद्र यादव बड़ी खबर आजम कर्ण में भाजपा फिर से आगे हो गई है जहां तकरीब आट सो बोटों से ही शुरवात की ही थी मातर धर्मेंद्र यादव लेकिन फिर से भाजपा न कितनी बाकी नितीश नितीश आप तक आवाज पहुंच रही है मेरी अपडेट कौन सा कितना रांग पाकी है देखें अभी किस्वा राउंड चल रहा है और आपको अपडेट बता दू कि धिनेश लाल यादव निरवा पिर से आगे हो गए है अभी कुछ देर पहले का अगे हो गए से लेकि फिर से एक बार निरहुआ ने परहत बना ली है और ये बहत लगबस 24.09 वोटों से आगे हो गए फिर से दिनेश लाल यादव निरवा निरवा नितीश आखरी कितने राउंड बाकी है जल्दी से यवी बताईए देखें अभी अभी नो राउंड बा अब को बता दें एक चीज़ और एक अपडेट और 24.09 वोटों से अब निरवा आगे हो गए है 24.09 वोटों से दिनेश लाल यादव निरवा आगे हो गए है कुछ जिए पहले का अपडेट बताऊं तो आज चो 26.09 वोटों से आखरी के अधर निरवा ने एक बढ़ी अब तक सांसे ठाम करके रखना होगा क्यूकि रामपूर की तरह यहां तस्वीर क्लियर नहीं हुई है रामपूर में लग भग तैह आप चारिक ताइं मात्र बाकी है क्यूकि बहुत जादा अंतर देखा गया है लेकिन आसमगर का मैच बुरी तरीके से फ़सा हुआ है बाटपा दफ्तर चलते हैं सीधार उपकरते हमारे सहयोगी विवेक का और वहाँ पर हलचल भले ना हो लेकिन हर कोई इस वक्त निगाथ टिका करके आजमगड की ओर देख रहा होगा विवेक अगर आजमगड का ये किला हिल गया तो फिर मान कर चलिए इसी दफ्तर के आगे जश्न का पहौल होगा बहुत अच्छी तयारी भी की थी इसके लिए आजमगड में आजमगड में MY समीकरण जो था उसको भाषपा ने अच्छी तरह से साधा तिनेश यादो निरववा को टिकट दिया दोसरी तरफ गुड्डू जमाली जो मुस्लिम प्रत्याशी है वो समाजवादी पार्टी के बड़े वोट काट रहे हैं सारे समीकरण को ध्यान में रखते हुए बाषपा ने अपना प्रत्याशी उतारा था इसलिए बाषपा बड़ी मिश्चिन थे कि दस विदान सबा सीटे अगर आजमगड में समाजवादी पार्टी के पास है और नेता प्रतिपक्ष अक्षले अकलेश यादो का वो गड़ कहा जाता है वहाँ से वो सांसद रहे पर उन्होंने सीफा दिया वहाँ से कुरसी छोड़ी उसके बाद दुबारा कुरसी पर काबिज ना होने बाए इसलिए बड़े समीकरण फिट करके बारती जंता पाटी ने वहाँ पर कंडिडेट को उतारा और वो चेहरा निश्चित तोर पे अभी काटे की लड़ाई दिख रही है लेकिन वो चेहरा धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है वो फलीभूत हो रही है वो रिजल्ट सामने ला रही है और निरवा बड़ी अच्छी लड़ाई लड़ रहे है एक बात ये भी थी कि आजम गण में गुड़ू जमाली का अच्छा खासा प्रभाव है बसपा की टिकट से होने के नाते उसके नाते लेकिन उससे इतर भी उनका वेक्टिकत प्रभाव बहुत अच्छा खासा था और गुड़ू जमाली को एक अद्रश्ची प्रत्याशी के रूप में देखा जा रहा था जो कई कमाल कर सकता था निरववा से भी आगे और धर्मे नियादों से भी आगे गुड़ू जमाली निशिस्टों पर तीसरी लड़ाई पर है लेकिन वो लगातार बहुत फर्क नहीं है अगर आप वोटों का संख्या देखेंगे गणी देखेंगे तो गुड़ू जमाली भी 19-18-19-20 इस सितिती में लगातार ठकर देना है और ये सारे वोट जो कट रहे हैं समाजवादी पाइटी के मुस्लिम वोट गुड़ू जमाली काट रहे हैं और जो दलित वोट है वो काट रहे हैं और इसका पूरा फायदा निरववा को भी आ गया है तेजी से पतल रहे हैं ये आप जान रहे हैं इस वक्त की ये बड़ी खबर सीधा रुख करेंगे हमारे सहयोगी सनुच का रामपूर में भी हलचल बढ़ गई है वहां की क्या तस्वीरे क्या जानकारी सनुच अधिकारी है वह जो लिस्ट है वो जारी कर देंगे कि जो बीजेपी के प्रत्याशी है गंशाम सिंग लोधी आखिर वो कितने वोटों के अंतर से जीते हैं अभी तक कि अगर मैं बात बताना चाहूं तो करीब 28,000 से बात लिगलकर सामने आ रही है कि अभी जो प्रत्याशी गंशाम सिंग लोधी है उनकी जीत तैमानी जा रही है और यहां पर जो समाजवादी पार्टी की जो साइकिल थी कहिना कहीं हां साइकिल को जो शिकस्त है वो मिलती हु पूरी नहीं हुए है यहां नारेबादी शुरू हो गई यह पिर्शासन की और भारतिन दंतापार्टी की मिली भकत है हम यही कहते थे कि एक ग्राउंड पूरा हो जाए उसके बाद एक ग्राउंड की गिंती की जिए अभी एनाइसी जो इन्होंने कंप्यूटर सेक्शन को जान फीडिंग हो रही है चार्ट बनना है पूरे चेटर का वहां बीसओंड की गिंती अभी उसमें कंप्यूटराइज हुई है उसका हमें चार्ट मिला जिसमें 12,000 बोटों से जीते हैं 12 राउंड बाकी हैं भी जिसके हमाद चार्ट मिलना है जिसके बारे में पता चलना ह ये कहां से खबरे आने लगी को करा 25,000 जीत गई को करा 37,000 से जीत गई को करी 18,000 से जीत गई आजिमने जासाब ये तो कह रहे हैं कि थोड़ी देर में तस्वीर साफ कर देंगे तमाम जो राउंड से हैं वो पूरे हुच थोड़ी देर का इंतजार करते हैं ये खबरे कहां से खबर आ रही है थोड़ी देर पहले कहां से खबर आ रही है ये खबर बना के पेश की जा रही है और बीजी पी वालों को जश्मना नहीं किसने बुलाया किसने इन्फार्मेशन दी इन्हें कहां से खबर है हमें क्यूं लेइखने पूर्ट शुनाव को तो कि चैप्चर कर लिया भूर्ट ख़तम कर दिया तिन कांस्टंसियों को ठारगर्ट बनाके मुस्लिम बहुले चेतरों को ठारगर्ट बनाके लोगों को जहां 600 वोट वहां इतने लोग कोई उदासी थोड़ी वोट डालने के लिए कि सब बोटिन जाने में उन्हें डालने नहीं दिया गए भगा दिया आज में सब सुभे की बात करें तो पंधवे राउंड तक साइकिल बहुत स्पीड से चलती देगी फिर क्या हुआ कैसे स्पीड यह हुआ तो इस दिन जीड बारा से जीड लेए खबर आ रहे हैं कि उनके पास जो उन्हें अब तक रिपोर्ट दी गई है जो टेबल दी गई है वह बीस राउंड तक की दी गई है जब कि 33 राउंड थे तेरे राउंड किया जो टेबिल है जो मतगरना के बाद तस्वीर साफ हुई है आखिर हुने क्यों नहीं दी गई है तमाम उनके आरोप है वो पहले जिस दिन मत रहे हैं इस वक्त समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी सपा प्रत्याशी आसम राजा को आपने सुना है जो उनका कहना है कि अभी तक ऐसा कोई अपदेट नहीं है उनके पास जानकारी नह ही मिली है ये बड़ा सवाल उठा रहे हैं शुरू से लेकर अंतक में कह रहे हैं कि चुना तो हुआ ही नहीं है यहां वोटिंग तो डालने ही नहीं दी गई है तो बड़े आरोप यहां असे प्राचा लगा रहे हैं लेकिन इंतजार यहीं रहेगा चले इसी बीच बड़ी है बीजेपी कैंडिडेट दिनेश लाल यादव निरहुआ फिर से धर्मिंद्र यादव पीछे हो गया है आपको बताए कि दो दो डिजिट तीन डिजिट से बात आगे बढ़ती है पीछे आती है आजब गड़ के आखरी नौ राउंड कौन कौन सी तस्वीर दिखाएंग यह कहना मुश्किल हो गया है अभी ताजा अपडेट है कि 3,003 वोटों से बीजेपी कैंडिडेट दिनेश लाल यादव निरहुआ आगे चल रहे हैं धर्मिंद्र यादव यानि समझवादी पाची के कैंडिडेट से आगे चल रहे हैं 3,003 वोटों से आगे चल रहे हैं आखरी के 8-9 राउंड बचे हैं और इसी बीच देखिए फिर से 3,002 वोटों से आगे चल लगातार अपडेट हो रहे हैं यह जो आखरे हैं लगातार अपडेट हो रहे हैं और जब तक कि फाइनल राउंड की काउंटिंग ना हो जाए लगता नहीं है कि आजमगड में कु 3,002 वोटों से निरहुआ आजमगड से आगे हैं भाजपा कैंडिडेट यहां से बढ़त बनाते हुए उपर नीचे चल रहा है सेंसेक्स की तरह इस समय यह जो अंतर है यह जा रहा है कभी निरहुआ आगे तो कभी धर्मेंद्र यादव आगे निकल जाते हैं लेकिन इस रामपूर की करें तो रामपूर में बड़ी बढ़त बनाई हुई है भाजपा की कैंडिडेट ने और इस समय आसिम राजा ने साथ तोर पर कहा है कि जब तक नेतीचे ना आए कोई भी शको शुबाव नहीं होना चाहिए कि कौन जीत रहा है कौन हा रहा है सीधा रुक करत देखे हाल जांज यहां पर बढ़ गई है लेकिन वाजैट बनाई गए तो उनसे बात कर लेतें आप सुरू से आसबस्त थे कि बीजेपी चुनाब जीते आजडियाड का पाट्यचनाब जीते आफर घृतिες शुनाब जीते ौन्साम जी शुनाब जीते सुरू से पता लगा है कि अब यहां सब मतिकरणा में आए हैं रिजल्ट डिकलर होई चुका है अब सभी विदानसवा जीत रहे हैं कितने खुछ हैं बहुत खुछ हैं अब बिल्कुल थी लेकिन आजम खाका जैसे गड़ कहते हैं कि वह तो हवाओ का रुख पलट तो आजम का 37 विदा रहे हैं और यह चुनाव लोकसाबा का है जिसमें आपको पता है ब्लासपुर से हमारे मंत्री जी हैं बल्देव सिंग अलग जी तो उनका गड़ कहा जाए मिलक से राजबाला जी विदा है कि तो अगर पूरी लोकसाबा की बात करें तो उसे आप नहीं कह सकते गड़ यहा क्या पता लगा देखें अगर अभी सरकारी आखड़े कोशित नहीं हुए लेकिन जो राउंड टेबिल जितने राउंड कम्प्रिट हुए उनके डेटा के अकॉडिंग हम 29 प्लस लीट कर चुके सरकारी आखड़े आने में टाइम लेगा तो गंटे में वहां पर हो हैं और अगर आप खुद देखें देखें 2017 से जो मोदी जी योगी जी के निर्थत में जबसे उत्तर प्रदेश में सरकार बनीए तो दंगा मुक्त प्रिशासन राहे और कहीं पे भी आप देखिए कहीं पे भी गुंडा राज जो समाजवादी के समय में था वो आज शांत और लोग व्यवस्ता चाहते हैं असिम राजा साथ को नजर आ रहे थे सुब़े से घंशाम सिंग लोदी जी का था थोड़ी दिर में और अभी आए भी थे बीच में अब फिर से आएंगे जल्दी जल्दी तो बस यह इंतिजार कर रहे थे कि जीत की घोशला हो कि उसके बा लोगों ने मेहनत करी थी रामपूर की जनता ने जो प्रयास किया था वो आज रंग लेकर आया है और आज ही हमारी रामपूर की जनता के लिए भारती जनता पार्टी के लिए बहुत खुशी का दिन है कि सनुझ में एक बार चाहूंगी कि कुरी मुकावले दर्शकों में ना रहे यहां काउंटर सवाल पूछिए कि जो यहां सपा की कैंडिडेट ने आरोप लगाया कि अभी तो 21 वे राउंड की वोटिंग चल रही है तो अभी इसे कैसे डिक्लेयर हो गया कि जीत गए अचा एक चीज आप बताईए कि अभी जो समाजवादी पार्टी के प्रतियाशी आसिन राजा उनका सीधा यह आरोप है कि 20 वे राउंड की जो गिंती का रिकॉर्ड है वो उनके पास आया है 33 राउंड होने थे 13 राउंड क्यों नहीं दिये गए कैसे जीत की घोशला करते यह गल ठीक सारे के सारे राउंड जनता के सामने किया हैं और जितने भी एजंट भूतों पर लगे हुए हैं यहां पर वो पर सारे राउंड जेंट्क सारे एजंडों के सामने खुलेगा यह जलgirl है उनका तो यह भी आप था कि मत्तदान के दिन आपने वोट निक्टर नी जाएंगे तो आदमी जा रही थी कि देखे मुस्लिम बोटों में जब तक सेंद नहीं लगाई जाएगी तब तक जीत निश्चित नहीं होगी करता है नेताओं को अपनी जीत का दावा करने का में नेकिन हम भी तब तक नहीं मानतें जब तक आधिकारे गोजना ना हो सबी के अपने अपने दावे हैं दावे हम साफ तौर पर अपने दर्शकों के सामने रख रहे हैं विर्ज़त मेरी सयूगी आयूशी भी जोड़ चुकी है और आयूशी आगे की जांकरी देने जे बिलकुल देखें एक कड़ा मुकाबला चल रहा है और दोनों सीटों की बात करें तो जो अंतर है वो कही न कई कम होता जा रहा है कभी भाज़पा आगे निकल रही है तो कई सपा जो प्रत्याशी है वो आगे निकल रहे है मेरे दो सयूगी लगातार हमारे साथ बनी हुए है सनुझ रामपूर से हमारे साथ बनी हुए है और सैलिश हमारे साथ बनी जाएंगे क्या अपडेट है फिलार ठीके ठीके उनकी तरफ जाएंगे आयूशी लेकिन इस बीच एक बड़ी खबर दे रहे हैं निरवा एक बार फिर से आगे बढ़ते हुए और आंकड़े देख लीजे कितने बोटों से आगे बढ़ गए हैं निरवा ये आपके सामने हैं सपा के नेता प्रत्याशी धर्मेंद्र यादव को पचाड़ते हुए निरवा फिर से लीज बनाए हुए और एक बार फिर से उन्होंने आकड़ों में बढ़तासिल की 5190 बोटों से निरवा आगे निकल गए हैं आगे बढ़ते जा रहे हैं निरवा इस वक्की ये बड़ खबर भाच्पा के प्रत्याशी आजमकर से निरवा सपा के धर्मेंद्र यादव से आगे निकल गए हैं धर्मेंद्र यादव दूसरे स्थान पर है गुड़ु जमाली तीसरे स्थान पर और इस वक्त जहां निरवा ने एक अच्छी लीड पकड़ी है 5190 बोटों से निर अगे निकल गए हैं जी आई उशी तो देखे ये बड़ी खबर आप देख रहे हैं बच भाच्पा के निरुआ फिलाल आगे चल रहे हैं और सैलेश हमारे साथ बनी हुए हैं सैलेश फिलाल क्या अपडेट है आपके पास क्या नजारा वहाँ पर फिलाल देखनी को मिल रह देखे फिलाल अगर बात करें तो अभी सापा कार्याले के बाहर जैसे हम कुछ लोगों से बात कर रहे हैं वही है अखिलेश यादव अभी पी अंदर मौजूद हैं और लगातार पलपल के इस पूरे घटना क्रम पर उनकी नजर बनी हुई है जो रुचान आ रहे हैं के क् हम आपको बता दे सोर्सर से मिली जानकारी के अनुसार जिस तरह से अभी आसिम राजा को हम सुन रहे थे तो असीम राजा ने जो बाते कहीं कि वहां पर उनके हाथ में जो टैबुलेशन है और जो चीज अभी नहीं आई है उनको लेकर भी अखिलेश यादव ने के अभी भी सफा के कारेकरता मोबाइल हाथ में है क्योंकि बाहर टीवी तो नहीं मिल सकता था यहाबर लेकिन मोबाइल पर ही लगा तार जो नतीजें देख रहे हैं तो पल-पल की जो अपडेट है यह लोग देख रहे हैं और एक पर पर बात करते क्योंकि आजमगड में जो नतीजें जो रुजहान है जिस तरह से दिख रहे हैं निश्चित तूप से सपा के लिए बहुत बड़ी चुनोती है आप बताओ आजमगड की आप से ही शुरू करते है बात के लगातार ने रहुआ जो है वो आगे बढ़ते जा रहे हैं आप भी आजमगड के हो क्या बजा लगरी आखिर क्यों सपा वहां पर इतनी फाइट नहीं कर पा रही है चुना में कम समय प्रत्यासी चैन करने भी समय जो मिला बहुत कम मिला और वहां जो फाइट है देखिए बीजेपी का जो को रोट है तो है सरकार भी है और उनका जो आपने अभी तक कहा था कि निराशा भी हो रही है निराशा नहीं है हमने तब भी कहा था अब भी करें जीतेंगे मार्जन बहुत कम होगी यह आप अभी आठ राउंड की गिंती बची हुए है हम लोग लगबग 2-50000 पीछे हैं और उसी हम आप सो बता देना चाहां से आधा का डिफरेंस आगया था फिर कवर किये हैं फिर लगबग 3,000 बचे हुए हैं अभी आठ राउंड की गिंती बची हुए हम लोग जीतेंगे लेकिन हां यह एक फिलाल मार्जन बहुत कम होगी और अपने कारिकरताओं से अपील करना चाह रहे हैं कि वहां डटे रहें वहां से भागे ना और जिस तर प्रतियासी चैन अलग होगा उसकी तैयारी अलग होगी उसका प्रतियासी चैन अलग होगा ठीके इस वक्त दर्शकों को पहुत जरूरी है जहां इस उप्चुनाब से जुड़ी हुई एक बड़ी अपडेट इस वक्त और सामने आ चुकी है और यह देखे भाजपा सांकेछन महामंत्री बियल संतोष ने जीत का दावा किया है इस वक्तकी ये बड़ी खबर बियल संतोष का ये दावा की जीतें के हम ही यारी की भाजपा की जीत इन चुनावों में तै है इस वक्तकी ये बड़ी खबर भाजपा की तमाम word देता तक तक की लगा कर इस Messina Cam Nay यह चीद का दावा कर दिया है रांपुरी सीच पर भाजपा की तरफ से दावा की जीत उनकी तैय है इस वक्त की ये बड़ी खबर ये टूइट है बियल संतोष का जो उन्होंने आपसे कुछ बिनिट पहले ही किया है जिसमें रामपुर में भाजपा की जीत का दावा उन्होंने किया है इस वक्त की ये बड़ी खबर रामपुर सीट पर जहां सपा और साथ ही भाजपा के बीच में कड़ी टक कर और इस बीट भाजपा संगेचन महामंतरी बेल संतोष ने जीत का दावा कर दिया 37,797 वोट से घंशाम लोदी के जीतने का उन्होंने दावा कर दिया है